देखो, कभी कभी वो चीज़ें हो जाती हैं जो इंसान एक्सपेक्ट नहीं करता है, समझ रहे हो। tiger 3 एक ऐसी फिल्म आ रही है जिससे जितनी भी उम्मीद लोग लगाएं उसका डबल और ट्रिपल देकर जाएगी, क्योंकि ये एक ऐसी सीरीज है जो आपको कभी निराश नहीं करती। salman khan tiger बन के आए तो कमाल और धमाल हो गया, जिसमें रिव्यू देने वाले जो है उस टाइम बोले थे ये फिल्म नहीं चलेगी, ये फिल्म ऐसी है, ये फिल्म वैसी है। लेकिन जब फिल्म रिलीज हुई और जब फिल्म थिएटर में आई और उसके लिए पब्लिक पागल हो गई, हर थिएटर हाउसफुल हो गया, उसने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए, एक नए रिकॉर्ड सलमान भाई ने बनाए, तब लोगों ने कहा कि यार जनता जनार्दन है, ठीक है। तो सलमान भाई ने उसी टाइम कह दिया था कि मैं जनता की सुनूं या क्रिटिक्स की सुनूं। क्रिटिक्स जिस फिल्म को फ्लॉप बोलता है वो फिल्म ब्लॉकबस्टर हो जाती है। तो tiger जब वहां पे आई तो जबरदस्त चली। उसके बाद जब टाइगर जिंदा आई तो उसने उससे जबरदस्त कामयाबी हासिल की। तो टाइगर जिंदा भी खतरनाक फिल्म जिसमें जबरदस्त रोल था भाई का। टाइगर जिंदा में भाई का जो रोल है, भाई ने जो एक्शन किया, भाई की जो डायरेक्ट डिलीवरी थी, भाई का जो लुक था वो ज़बरदस्त खतरनाक था और लोगों ने उसको ज़बरदस्त पसंद किया। स्पेशली जो अली अब्बास जफर की स्टोरी जो थी वो समा बांध के रखती है, जो फिल्म को उस टाइगर जिंदा को लोगों ने 2 3 4 5 बार थिएटर में देखा है जा जाकर कि इतनी ज़बरदस्त फिल्म बनाई है। वो अभी भी टीवी पे आती है तो लोग उसको अभी भी देखते हैं, इतनी खतरनाक फिल्म बनाई थी। तो टाइगर सीरीज एक ऐसी सीरीज है जो कभी पब्लिक को निराश नहीं करती, उससे कोई डिसअपॉइंट नहीं होता है। तो tiger 3 से एक्सपेक्टेशन अगर हाई है तो उसमें गलती क्या है? लोग कहते हैं, जो हेटर्स है वो कहते हैं tiger 3 tiger 3 tiger 3 बहुत बड़ी फ्लॉप होगी, जो तुम लोग बार बार tiger 3 कह रहे हो। देखो, tiger सिर्फ नाम ही काफी है और साथ में सलमान है तो फिर बोलो ही मत, वो तो खतरनाक हो गई। और इसमें जो सलमान शाहरुख साथ में देखना फिर से पर्दे पे एक जबरदस्त एक्सपीरियंस होने वाला है, खतरनाक होने वाला। और साथ में जब हमको कैटरीना मैडम देखने को मिले, फिर इमरान हाशमी एक नए अवतार में देखने को, जिस तरह इमरान हाशमी का करियर सेल्फी ने डुबो दिया बुरी तरीके से, तो उनको सहारा सलमान भाई का ही है। सलमान भाई सबके सहारे बनते हैं। और फिर सलमान भाई ने कहा टेंशन मत लो बेटा, tiger जिंदा है और जब tiger आएगी तुम फिर से छा जाओगे हर तरफ। तो सलमान भाई के साथ साथ इमरान हाशमी को देखना मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं, क्योंकि इमरान हाशमी मुझे बहुत पसंद है यार। इमरान हाशमी मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो इमरान हाशमी के लिए मैं बहुत खुश हूँ कि इस फिल्म में salman khan के साथ उनको बड़े पर्दे पे देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस होगा, साथ में दोनों लोगों को देखना। और उसमें एंटर अगर शाहरुख खान का होगा, पठान उसमें आएगा, तो बस जो है ज़बरदस्त बनने वाला है, खतरनाक बनने वाला है। अभी तो सुनने में है कि tiger 3 में ऋतिक रोशन का भी कैमियो होगा। 100% में 90% चांस है कि ऋतिक रोशन भी हो सकते हैं, क्योंकि वॉर को आगे दिखाना है। बहरहाल tiger से एक्सपेक्टेशन हाई रखना जरूरी है।